नमस्कार, आप सुन रहे हैं सुनो कहानी यूट्यूब चैनल। आज की कहानी का नाम है वरदान। शिवानी ने हाथ की पत्रिका को एक ओर पटक दिया, फिर अपने पति अक्षय की ओर देखा। वह अपने ऑफिस की किसी फाइल में डूबा हुआ था। शिवानी कुर्सी से उठकर खिड़की के पास खड़ी हो गई। सर्दी के कारण खिड़की बंद थी। उसने पर्दा हटाकर खिड़की के शीशे में से देखा। दूर तक अंधेरा था। सड़क और मकानों की जलती हुई रोशनियां कहीं कहीं अंधेरे को तोड़ने का निरर्थक प्रयास कर रही थीं। सड़क के दोनों ओर पेड़ शांत खड़े थे। किसी प्रकार का स्पंदन नहीं था। शिवानी ने सोचा, ठीक मेरे जीवन की तरह यह सड़क कितनी सोनी, कितनी अंधेरी। इसमें फिर भी कहीं कहीं रोशनी है, परंतु मेरे जीवन में कहाँ है रोशनी? फिर तुरंत ही उसकी दृष्टि अक्षय की ओर उठ गई। नहीं, उसे ऐसा नहीं सोचना चाहिए। अक्षय के होते कहाँ है उसका जीवन अंधेरा? तभी सन्नाटे को तोड़ती हुई पीछे से अक्षय की आवाज़ आई, शिवानी, क्या सोच रही हो? शिवानी के होंठों पर एक उदास सी मुस्कान फैल गई। बोली, सोच रही थी मैं सदा अपने बारे में ही सोचती रहती हूँ कि मेरा जीवन कितना सोना है, कितना खाली है। आपके बारे में कभी नहीं सोचा। कभी कभी मैं आश्चर्य करती हूँ कि आप मुझसे घृणा क्यों नहीं करते। आपने मुझे हर प्रकार का सुख दिया जिसकी एक स्त्री कामना करती है। इतनी बड़ी कोठी, सब तरह की सुविधाएं और फिर ढेर सारा प्यार। और मैंने मैं इन सब के बदले में आपको कुछ भी ना दे सकी। उसका स्वर कंपित हो गया, आंखें डबडबा आई। अक्षय उठकर उसके पास चला आया, उसके कंधे थपथपाते हुए बोला, फिर वही पागलपन, तुम्हें क्या हो जाता है? क्या जीवन में संतान ही सब कुछ है? तुम मिल गई, इससे अधिक मुझे क्या चाहिए? मुझे तो यही चिंता रहती है कि तुम अकेली घर में बोर होती हो, क्योंकि मेरा तो फिर भी अधिकतर समय बाहर निकल जाता है। फिर कुछ हंसकर वातावरण को हल्का करने के विचार से बोला, अब तो तुम सारा ध्यान मुझ पर ही देती हो। यदि अपने बच्चे होते तो बस चौबीस घंटे तुम उन्हीं में उलझी रहती। अक्षय बाबू जब थके थकाए ऑफिस से घर आते तो मुस्कुराती हुई पत्नी के स्थान पर बाल बिखेरे, गंदी सी साड़ी लपेटे हुए एक माँ मिलती। गर्मा गर्म चाय और समोसों के स्थान पर बच्चों की शिकायतें सुनने को मिलती। अक्षय के कहने के ढंग और उसकी भावभंगिमा देखकर शिवानी को हंसी आ गई। नाक चढ़ाकर बोली, साहब अंगूर खट्टे हैं।
अक्षय गंभीर होकर बोला, देखो शिवानी, हर बुराई में कोई अच्छाई होती है। सोचो तो, यदि हमारा बेटा हो और वह खराब निकल जाए तो हमें कितना मानसिक क्लेश रहेगा। बच्चे पालने में माँ बाप को कितने कष्ट उठाने पड़ते हैं। कभी बच्चा बीमार हो तो रात रात भर जागकर उसकी सेवा करो। अच्छी शिक्षा दिलाने के लिए अपनी आवश्यकताओं को भूलकर उसकी फीस भरो। अब हम स्वतंत्र हैं, जहाँ जब चाहते हैं जाते हैं, जैसे चाहते हैं रहते हैं। रहने दीजिए, ये सब मन बहलाने की बातें हैं। भाभी जी थी, बच्चे थे, घर में कितनी रौनक थी। लगता था जीवन का कोई उद्देश्य है। सुबह उठती थी तो मन में उल्लास रहता था कि दिन में यह करना है, वह करना है। अब उठती हूँ तो लगता है एक और दिन शुरू हो गया। फिर एक लंबी सांस लेकर बोले, भाभी जी का क्या चला जाता यदि गौरव को छोड़ जाती। उनसे अधिक तो वह मेरे पास ही रहता था, सब काम मुझसे ही करवाता था। अब तो वह उस पर बात बात पर झुंझलाती होंगी। जब तुम्हें बच्चे का इतना शौक है तो क्यों नहीं किसी को गोद ले लेती? किसको गोद लूं? छोटी बहन व उसके पति अपनी सबसे छोटी लड़की को गोद देने के लिए तैयार थे, इसलिए उसके जन्म से पहले वह यहाँ आकर रही कि उसे बच्चे का मोह न बढ़ने पाए और मैं पहले दिन से ही उसे पालूं। परंतु जैसे ही वह अपनी ससुराल पहुंची, सास ने उसका जीना दुश्वार कर दिया। हर समय पोती को याद करती, आंसू बहाती। हार कर वह ले गई। फिर आपके भाई साहब की बदली यहाँ हुई। गौरव मुझसे हिल मिल गया। भाभी जी भी कहती रही, शिवानी गौरव तुम्हारा ही है। मैं सोच ही रही थी कि गोद लेने का प्रश्न उठाऊं, तभी उनकी बदली हो गई और वे लोग चले गए। साथ में मेरे सारे अरमान तोड़ गए। क्यों न हम किसी अनाथ आश्रम से बच्चा गोद ले लें। एक अनाथ बच्चे को माँ बाप का प्यार मिल जाएगा और तुम्हारे अंदर की ममता को, जो बाहर आने को तड़पती रहती है, एक आधार। क्या एक अनजान बच्चा घर में ले आए, न जाने कैसा निकल जाए। पगली, बच्चा तो बच्चा है, जैसी हम शिक्षा देंगे, जैसे वातावरण में पलेगा वैसा बनेगा। हाँ, बात तो आपकी ठीक है, इतने सारे बच्चे होंगे, जो हमें पसंद आएगा उसे ही लेंगे। फिर एकाएक उत्साहित होकर बोले, बिल्कुल छोटा बच्चा लेंगे जिसको पूरी तरह हम अपने अनुकूल ढाल सकें। ठीक है ठीक है, अक्षय ने हंसकर शिवानी की पीठ थपथपाते हुए कहा। अक्षय ऑफिस जा चुका था। शिवानी लॉन में आ बैठी। अक्षय का आधा बुना स्वेटर ले लिया। अभी सलाइयों को हाथ में लिया ही था कि देखा पड़ोस की तरला गेट खोलकर अपने ढाई वर्षीय पुत्र की उंगली पकड़े चली आ रही है। जब वह निकट आ गई तो शिवानी ने आश्चर्य से पूछा, क्यों तरला, आज ऑफिस नहीं गई?
क्या बताऊं भाभी जी, बड़ी परेशानी है। मम्मी की तबीयत ठीक नहीं है। अब हर्ष को कैसे उनके पास छोड़ जाऊं? कल भी नहीं जा पाई थी। ओह, तो आओ बैठो, शिवानी ने प्रसन्न होकर कहा। तरला कुछ संकुचित सी हो उठी। भाभी जी, छुट्टियां मैं पहले ही बहुत ले चुकी हूँ। आपके पास तो मैं यह पूछने आई थी कि क्या आप हर्ष को रख सकेंगी? गौरव था तब तो यह दिन भर यहीं उसके साथ खेलता रहता था, पर अब आपको तंग करेगा। वैसे मैं प्रयत्न तो करूँगी शीघ्र आने का। शिवानी ने हर्ष की ओर देखा। वह उसे आकर्षित करने के लिए तरह तरह की आवाज़ें निकाल रहा था। शिवानी ने हंसकर कहा, हर्ष, तुम मोटर लोगे या हवाई जहाज? हवाई जहाज, कहकर हर्ष माँ का हाथ छोड़कर शिवानी से लिपट गया। शिवानी ने उसे गोद में उठा लिया और घर के अंदर की ओर मुड़ गई। फिर पीछे घूमकर कहा, तरला, तुम चिंता न करना, हर्ष मेरे पास खेलता रहेगा। बीच में मैं चाची जी को भी देखाऊंगी। तरला का हृदय कृतज्ञता से भर गया। वह तेजी से बस स्टॉप की ओर चल दी। शिवानी जब इस घर में नववधू के रूप में आई थी तब तरला बारह तेरह वर्ष की बालिका थी। उसकी माँ ने शिवानी की गृहस्थी जमाने में बहुत सहायता की थी। इसी से शिवानी उन्हें चाची जी कहती थी। तरला अधिक समय शिवानी के पास व्यतीत करती। शिवानी ही उसे सिलाई बुनाई सिखाती। युवती होने पर तरला का प्रेम रंजीत से हो गया। उसके माता पिता अपनी इकलौती पुत्री का विवाह एक सेना अधिकारी से नहीं करना चाहते थे। उधर रंजीत के माता पिता भी जाति बिरादरी का बखेड़ा लेकर खड़े हुए थे। तब शिवानी ने ही चाचा चाची को राजी किया और रंजीत ने अपने माता पिता की मर्जी के विरुद्ध तरला से विवाह कर लिया। विवाह को अभी एक वर्ष भी नहीं हुआ था कि रंजीत को भारत पाक युद्ध में अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी। तरला के ससुराल वालों ने उसका हाल तक नहीं पूछा। हर्ष के जन्म की सूचना पाकर भी द्रवित नहीं हुए। तब तरला ने अपने माता पिता के पास ही रहकर एक ऑफिस में नौकरी कर ली थी। अगले दिन स्वयं शिवानी ही हर्ष को ले आई। इसके पश्चात तरला प्रतिदिन ऑफिस जाते हुए हर्ष को उसके पास छोड़ जाती और ऑफिस से आकर उसे ले जाती। अक्षय ने एक दिन शिवानी से कहा, शिवानी, तुमने अनाथ आश्रम जाने का प्रोग्राम नहीं बनाया, कब चल रही हो? क्या बच्चा गोद लेने का विचार छोड़ दिया? नहीं तो आजकल आप इंस्पेक्शन के कार्य में व्यस्त हैं, इसलिए मैंने कहना उचित नहीं समझा। वैसे भी आजकल तो हर्ष आ जाता है, मन बहल जाता है। इसलिए तो मैं कह रहा था, तुम जानती ही हो कि तरला के माता पिता उसका पुनर्विवाह कर देना चाहते हैं। जिस दिन भी हो गया हर्ष चला जाएगा, तुम्हारे हृदय को फिर चोट पहुंचेगी। नहीं, अब मुझे चोट नहीं पहुंचेगी, क्योंकि मानसिक रूप से अब मैं इसके लिए तैयार हूँ। तरला इस समय बड़ी परेशान है, इसलिए मैं आजकल हर्ष को रख लेती हूँ। कहने को तो शिवानी ने यह कह दिया, परंतु मन ही मन वह उस घड़ी से डरती थी जब हर्ष उसे छोड़कर चला जाएगा।
अक्षय आज ऑफिस से जल्दी आ गया था। शिवानी उसके लिए चाय नाश्ते का प्रबंध करने के लिए रसोई में गई। तभी तरला हर्ष को लेने आ गई। शिवानी ने भी उसे रसोई में ही बुला लिया। इधर उधर की बातें करने के पश्चात शिवानी ने हिचकते हुए तरला से पूछा, तरला, तुम्हारे मम्मी पापा जो तुम्हारा पुनर्विवाह कर देना चाहते हैं, तुम्हारा क्या विचार है इस बारे में? तरला की आंखों में उदासी घेर आई, बोली, भाभी जी, भारत में तो कुंवारी कन्याओं के विवाह में ही इतनी अड़चनें आती हैं, फिर विधवा विवाह की तो बात ही क्या। परंतु तुम्हारी बात तो अलग है, तुमने देश की रक्षा के लिए अपने सुहाग का बलिदान दिया है। तुमसे विवाह करना तो हमारे यहाँ के युवकों को गौरव की बात समझनी चाहिए। ये सब आदर्श तो केवल कहने के लिए हैं, फिर एक बच्चे का उत्तरदायित्व कौन लेगा? क्यों? जब पुरुष अपनी दूसरी पत्नी से यह आशा करता है कि वह उसकी पहली पत्नी के बच्चों को अपना समझकर पालेगी, तो स्त्रियों के लिए अलग नियम क्यों हैं? यह हमारे संस्कारों का प्रभाव है। फिर एक ठंडी सांस लेकर बोली, मैंने तो अपने जीवन में समझौता कर लिया है। रंजीत जितना धन छोड़ गए हैं उससे हर्ष को किसी प्रकार के अभाव या कष्ट की आशंका नहीं है। परंतु मम्मी पापा संतोष नहीं कर पाते। मम्मी की बीमारी का कारण मैं ही हूँ। वह हर समय यही सोचकर घुलती रहती है कि उन दोनों के बाद मैं बिल्कुल निराधार और असुरक्षित रह जाऊंगी। वातावरण अधिक बोझिल हो उठा था, इसलिए शिवानी ने बात वहीं छोड़ दी। पकौड़ियों की प्लेट तरला की ओर बढ़ाते हुए कहा, तुम यह लेकर चलो, मैं चाय ला रही हूँ। चाय मेज़ पर लगाकर उसने हर्ष को आवाज़ दी, परंतु कोई उत्तर न आने पर स्वयं दूसरे कमरे में अक्षय और उसे बुलाने चली गई। तरला उसके पीछे पीछे थी। अक्षय और हर्ष दोनों फर्श पर बैठे थे। बीच में चाबी से पटरी पर चलने वाली ट्रेन चल रही थी। हर्ष ताली पीट पीट कर हंस रहा था। अक्षय के चेहरे पर बच्चों जैसा सरल मुक्त हास्य था। कितने उपयुक्त लग रहे थे दोनों एक दूसरे के साथ। शिवानी को लगा जैसे उसके गले में कुछ अटक रहा है। तरला हर्ष को अपने साथ ले गई, पर शिवानी उस दृश्य को भुला नहीं पाई। एक दिन सुबह जब तरला हर्ष को छोड़ने आई तो उसके चेहरे पर गहरी उदासी छाई हुई थी। आंखों के चारों ओर घिरी कालिमा बता रही थी कि वह रात को सो नहीं सकी थी। शिवानी कारण जानना चाहकर भी पूछ नहीं सकी। उसकी प्रश्न भरी दृष्टि देखकर स्वयं तरला ही बोली, पापा कल एक स्थान पर संबंध लगभग पक्का कर आए हैं। ओ, तब तो बधाई हो तरला। तरला सुबकती हुई शिवानी से बोली, परंतु शर्त यह है कि हर्ष को अपने साथ न रखूं। शिवानी ने आश्चर्य से कहा, यह कैसी शर्त है? तुम अपना बच्चा कैसे छोड़ दोगी? और चाची जी की आयु क्या इस समय बच्चे पालने की है? तुम राजी कैसे हो गई? मम्मी कहती है कि वह आया रख लेंगी। अब हर्ष नर्सरी स्कूल में भी दाखिल हो जाएगा, कुछ समय उसका वहाँ निकल जाएगा। मम्मी पापा को आशा है कि कुछ दिनों में मैं शायद उन महाशय को मना लूँगी। क्या करूँ, माँ बाप की चिंता का कारण कब तक बनी रहूँ? विधवा जानकर कोई मुझे अपनाने को तैयार है, यही क्या कम है?
तरला के आंसू अबाध गति से बहने लगे। शिवानी का हृदय जोर जोर से धड़क रहा था। उसके हृदय में एक भाव आता, दूसरा जाता। उसने तरला को अपने से लिपटा लिया। भावावेग कुछ कम होने पर वह बोली, तरला, मेरा एक प्रस्ताव है, तुम सुनकर नाराज तो नहीं होगी? तरला कुछ बोलने की स्थिति में नहीं थी, इसलिए उसने अपनी आंखें ऊपर उठा दी। शिवानी बोली, हर्ष को तुम्हें छोड़ना पड़ रहा है। चाची जी में इतनी शक्ति नहीं है कि वह इस आयु में बच्चे को संभाल सके। क्यों न तुम उसे हमें गोद दे दो? कहकर शिवानी को लगा उसने तरला को गाली दे दी हो और अब वह उस पर बरस पड़ेगी, परंतु ऐसा कुछ नहीं हुआ। तरला मंद स्वर में बोली, यही विचार मम्मी ने भी व्यक्त किया था। मैंने सोचा शायद आप अपने रिश्तेदारों से ही बच्चा गोद लेंगे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं थी। हम तो अनाथ आश्रम से बच्चा गोद लेने की सोच रहे थे। क्या भाई साहब भी चाहते हैं गोद लेना? उनको मुझसे अधिक बच्चे प्यारे हैं। उन्हीं की इच्छा थी कि अनाथ आश्रम से कोई बच्चा गोद ले लें। अब उन्हें निराशा नहीं होगी। कैसी बातें करती हो, हमें तो बच्चा चाहिए, सो मिल रहा है। यदि हर्ष को कभी भाई बहन की आवश्यकता अनुभव हुई तो अनाथ आश्रम से ले लेंगे। फिर भी कुछ सशंकित होकर बोली, तरला तुम खूब सोच लेना, फिर शीघ्र ही गोद लेने की कानूनी कार्रवाई कर लेंगे। तरला रोती हुई बोली, भाभी जी आप आज से ही हर्ष को अपना समझें। जब इसके पिता का वियोग सह सकी हूँ तो इसकी दूरी भी सह लूँगी। कम से कम इतनी आश्वस्त तो रहूँगी कि मेरा बच्चा सुखी और सुरक्षित है। शिवानी ने उसे हृदय से लगा लिया। तुम नहीं जानती, हर्ष के रूप में तुमने मुझे एक वरदान दिया है। ईश्वर तुम्हें और संतान देगा जिसे तुम इतनी ही प्रसन्नता और आशाओं से पालोगी जैसे हम हर्ष को। परंतु तरला और न सह सकी और वह तुरंत बाहर चली गई। शाम को जैसे ही अक्षय घर में घुसा, शिवानी उल्लसित हो बोली, जानते हैं तरला हर्ष को हमें दे रही है। अक्षय ने प्रसन्नता से एक हाथ बढ़ाकर उसे अपने से चिपटा लिया। मैं तुम्हारे मुख के भाव देखकर ही समझ गया था, माँ बनना मुबारक हो। शिवानी ने खिलखिलाकर उसके कंधों पे अपना मुंह छिपा लिया। हर्ष कमरे में एक और बैठा एक बड़ी मोटर पर बड़े यत्न से छोटी मोटर रख रहा था। यह देखकर उसे लगा कि वह अलग छूटा जा रहा है, इसलिए अक्षय की ओर बढ़ते हुए बोला, देखो अंतल, हमने मोतल के ऊपर मोतल रख दी, डबल दैकल बन गई। शिवानी हंसते हुए अलग हट गई। अक्षय ने हर्ष की ओर अपनी बाहें बढ़ा दी। वह उनमें ऐसे समा गया जैसे सदा से उसका यही स्थान हो।